C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
चौदहवां पाठ, Phool, पृष्ठ संख्या छिहत्तर से अठहत्तर तक। प्रस्तुत है पाठ Phool. छोटी सी बगिया में देखो कितने रंग जमाते Phool.
छोटी सी बगिया में देखो कितने रंग जमाते Phool.
सबके मन को मोहक लगते हैं, हँसते और मुस्काते Phool.
सबके मन को मोहक लगते हैं, हँसते और मुस्काते Phool.
जो भी बगिया में आता है, सबको खूब रिझाते Phool.
जो भी बगिया में आता है, सबको खूब रिझाते Phool.
इधर भटकते उधर मटकते, तनिक नहीं शर्माते Phool.
इधर भटकते उधर मटकते, तनिक नहीं शर्माते Phool.
Titali आती भंवरे आते, सबको पास बुलाते Phool.
Titali आती भंवरे आते, सबको पास बुलाते Phool.
ताथई ताथई नाच नाच कर, मीठे गीत सुनाते Phool.
ताथई ताथई नाच नाच कर, मीठे गीत सुनाते Phool.
सर्दी गर्मी और वर्षा में, कभी नहीं घबराते Phool.
सर्दी गर्मी और वर्षा में कभी नहीं घबराते Phool.
झूम झूम कर मौज मनाते, सबका मन बहलाते Phool.
झूम झूम कर मौज मनाते, सबका मन बहलाते Phool.
रंग बिरंगे प्यारे प्यारे, बगिया को महकाते Phool.
रंग बिरंगे प्यारे प्यारे, बगिया को महकाते Phool.
छोटे छोटे बच्चों जैसे, सबके मन को भाते Phool.
छोटे छोटे बच्चों जैसे सबके मन को भाते Phool.
बच्चों, इस कविता के कवि हैं दिनेश कुमार। अभ्यास, शब्दार्थ,
बगिया,
छोटा बगीचा,
रंग जमाना,
प्रभावित करना,
रिझाना,
प्रसन्न करना,
मटकना,
नृत्य की मुद्रा में सिर हिलाना,
भाना।
अच्छा लगना। भावार्थ। इस कविता में फूल की सुंदरता का वर्णन किया गया है। फूलों के कारण बगिया बहुत सुंदर दिखाई देती है। जो भी व्यक्ति बगिया में आता है सुंदर सुंदर फूलों को देखकर प्रसन्न हो उठता है। हवा के कारण इधर-उधर झूमते फूल ऐसे लगते हैं, मानो वे सबका स्वागत करने के लिए सिर हिला रहे हों। फूल प्रत्येक ऋतु में प्रसन्न रहते हैं। वे हमें भी यही संदेश देते हैं। रंग बिरंगे प्यारे प्यारे फूल बगिया में छोटे छोटे बच्चों की तरह सबको अच्छे लगते हैं। एक, यहाँ पर दो स्तंभ दिए गए हैं। दोनों में अलग-अलग शब्द हैं। आपको समान अर्थ वाले शब्दों का मिलान करना है। जैसे शर्माना, लजाना। हमने शर्माना का मिलान किया लजाना से। स्तंभ एक में शब्द हैं रिझाना, शर्माना, मौज मनाना, महकना, भाना। स्तंभ दो में शब्द हैं लजाना, अच्छा लगना, सुगंधित होना, खुशी मनाना, आकर्षित करना। आपको समान अर्थ वाले शब्दों का मिलान करना है। दो, कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। एक, छोटी सी बगिया में देखो। दो, इधर मटकते उधर मटकते। तीन, झूम झूम कर मौज मनाते।
तीन, कविता के आधार पर इन प्रश्नों के उत्तर दो। एक, फूल सबका मन किस तरह मोह लेते हैं? दो, फूल किसे अपने पास बुलाते हैं? तीन, फूल सबका मन कैसे बहलाते हैं? चार, फूल सबके मन को क्यों भाते हैं?
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.